हेलो फ्रेंड्स।
तो मैं हूँ पूजा और आप मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। हल्की फुल्की भूख लगी हो या फिर चाय के साथ कॉम्प्लीमेंट करना हो तो नमकीन सेव बेस्ट ऑप्शन है। वैसे भी आजकल तो होली का त्यौहार है, सभी लोग अपने घरों में पकवान बना रहे हैं। घर पर बनी नमकीन की तो बात ही कुछ और होती है, क्योंकि उसमें हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चेंजेस कर सकते हैं। तो मैं आज आपको बहुत आसान तरीके से नमकीन सेव बनाना बताऊंगी, जिसे बनाकर आप आप भी खुश और जो खाएगा वो तो पक्का ही खुश। और यदि आपके पास सेव बनाने की मशीन नहीं है तो लकड़ी के हत्ते जो पुराने टाइम से चलते आ रहे थे, हमारी मम्मी दादी के टाइम के ज़माने से, उससे भी आप सेव बड़ी आसानी से बना सकते हैं। या फिर स्टील के झारे जिससे हम तलने का काम करते हैं,
उससे भी आप बड़ी आसानी से इस डोसा आप बना सकती हैं। तो इस बार मैं आपको मशीन से बनाना बताऊंगी।
तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। हम सबसे पहले एक गहरी तली का कोई भी बर्तन या आटे मलने की परात लेते हैं। मेज़रमेंट के लिए आप कोई कटोरी या फिर कप सेट कर सकते हैं। इसमें तलने तेल और पानी हम मेज़रमेंट करके लेंगे, बाकी बेसन का कोई ऐसा मेज़रमेंट नहीं होता है। तो हम थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे डो के अकॉर्डिंग। तो चलिए हमने एक परात में थ्री फोर्थ कटोरी रिफाइंड ऑयल लिया है और एक कटोरी इसमें नॉर्मल टेम्परेचर के पे पानी लिया है हमने, और इन दोनों को हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। हम बीसर के हेल्प से भी मिक्स कर सकते हैं या फिर हाथ से भी हम मिक्स कर सकते हैं। धीरे-धीरे हम इसको थिक होने तक इसको मिक्स करते रहेंगे। इसी तरीके से देखिए धीरे-धीरे ये थिक हो रहा है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम एक चम्मच इसमें नमक डालेंगे, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालते हैं, आधी चम्मच हल्दी और एक चम्मच अजवाइन डालकर इन सबको अच्छी तरीके से फेंट लेते हैं। अब देख सकते हैं हमारा घोल थिक हो गया है। अब हम इसमें एक कटोरी बेसन डालेंगे सबसे पहले और इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद फिर हम इसमें एक कटोरी बेसन और डालेंगे। इसको भी धीरे-धीरे हम मिक्स करेंगे। अब ये टाइट हो गया है डो। अब इसको हम मैसर्स एक साइड में रखकर इसको हाथों से अच्छी तरीके से मैश करेंगे। सब डो को अच्छी तरीके से हल्के हाथ से थोड़ा-थोड़ा बेसन डाल के इसका अच्छा से एक सॉफ्ट डो बना लेते हैं हम इसको। और इसको पाँच मिनट के लिए हम रेस्ट करने के लिए रखेंगे, जिससे हमारा डो अच्छी तरीके से थोड़ा थिक हो जाएगा। पाँच मिनट के बाद हम देखते हैं कि हमारा डो काफ़ी सॉफ्ट और थिक हो गया है। अब इसको दो तीन ड्रॉप ऑयल की डाल के अब इसको हम चिकना और स्मूथ इसका डो बना लेंगे।
ये देखिए धीरे धीरे कितना एकदम सिमट गया है डो। हाथ से मल मल के दो तीन बार इसको अच्छा चिकना डो बना लेते हैं हम। हमारा डो सेव बनने के लिए तैयार है। अब हम एक मशीन लेते हैं ये। इसमें अच्छी तरीके से ऑयल ऑयल से ग्रीसिंग कर लेते हैं हम, जिससे हमारा बेसन इसमें चिपके ना और आसानी से इसके सेव टूट जाएँ। सब जगह ऑयल लगा लेते हैं हम अंदर की साइड। अब हम सिलेंडर के शेप का लंबा सा डो बना लेते हैं मशीन के अंदर रखने के लिए इसमें। ये देखिए इस तरीके से हम डो बना लेते हैं और इसमें हमने इसको फिलअप कर दिया है। पूरा भरने के बाद हम इसका ढक्कन लगाकर इसको सेट करेंगे। जाली आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, पतली मोटी इसमें बहुत तरीके की जालियाँ आती हैं, आप किसी भी तरीके की ले सकते हैं। मैंने पतली ली है। ये देखिए आँच हमें मीडियम ही रखनी है। जब हम डालते हैं तो काफ़ी झाग उठ जाते हैं। जब तक ये झाग शांत ना हो जाए आपको कलछी से नहीं चलाना है। जब झाग सारे मर जाएँगे तब हमें कलछी से इसको पलटना है। ये देखिए सारे झाग मर गए हैं। बस एक बार हम इसको पलटेंगे। बस एक दो बार पलटने के बाद ही ये तैयार हो जाता है एक घान हमारा। तो देखा आपने कितनी आसानी से सेव बनकर रेडी हो जाते हैं इसमें। आप भी इसी तरीके से बनाइएगा, आपको भी पसंद आएंगे। तो देखिए हमारा एक तैयार हो गया है एक बनकर। अब हम फिर से एक रोल बनाएंगे, मशीन में डालेंगे। इसी तरीके से हम सभी डो का रोल बना बनाकर। फ्रेंड, जिस कटोरी से हमने शुरू में पानी और ऑयल लिया था वो पाँच कटोरी बेसन उस कटोरी के अकॉर्डिंग हमारा लगा है। और छोटी सी पाँच कटोरी बेसन लगने के बाद हमारे इतने सारे ढेर सारे सेव बनकर रेडी हो गए हैं। और पंद्रह मिनट में बनकर रेडी हो जाते हैं इतने ढेर सारे सेव। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, ज़्यादा खटरंगा भी नहीं कर होता और ये हमारा नमकीन सेव बनकर रेडी हो जाते हैं।
वैसे तो होली का टाइम चल रहा है, सभी लोग अपने घरों में ऐसे पकवान बना ही रहे होंगे, मगर ये ऐसी चीज़ है फ्रेंड्स कि आप इसको हर समय अपने घर में बनाकर रख सकते हैं और आप एंजॉय कर सकते हैं चाय के साथ।
फ्रेंड्स, यदि आपको मेरी ये वीडियो ज़रा सी भी यूज़फुल लगी हो या पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। ऐसी ही अच्छी वीडियो में यूज़फुल वीडियो आगे लाती रहूँगी आपके सामने। तो देखिए, ये ज़रा सा बेसन बच गया है लास्ट में, इसको भी हम ऐसे हाथों से बेल के इसको कढ़ाई में सिम आँच पर सेक लेते हैं। आपने देखा होगा अक्सर बाज़ार की भुजिया वगैरह में ऐसे पड़े होते हैं, तो ये खाने में बड़े टेस्टी लगते हैं। बिल्कुल सिम आँच पर सेकिएगा, बहुत करारे कुरकुरे हो जाते हैं, क्योंकि आ, कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं करनी चाहिए। ये देखिए, मैंने इस तरीके से ये बनाकर इसको सेक लिए हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। Thank you friend, आप सभी को होली की बहुत शुभकामनाएं और आप एंजॉय कीजिएगा खूब। होली सावधानी से खेलिएगा friends. Thank you for watching and take care. Bye bye.